उत्राखंड के नौब बागे विधायकों के सदस्यता पर विधान सभाद धक्ष आज करेंगे आखरी फैसला उत्राखंड के हालाद पर केंद्र सरकार की भी नज़र आज फिर मोधी केविनेट की बैठ़क उत्राखंड के हरीश रावत सरकार के शक्ति परिक्षण में बचा एक दिन हंगामे के आशंका को देखते हुए पूरे राज्य में लगाई गई धारा 144 बागे विधायकों के घर के बाहर आईटी वीपी के जवान तैनाद प्रधान मंत्री मोधी आज रेडियो पर करेंगे अठारवी बार मन की बाद चुनाओ आयोग ने कारकरम को दी मन्जूरी पांच राज्यों में होने वाले चुनाओ को देखते हुए कॉंग्रिस ने जटाई थी आपकती आज फिर असम दोरे पर प्रधान मंत्री मोधी रंगपारा और करीम गंज में करेंगे रैली कल की थी पांच रैलियां कॉंग्रिस पर जम कर बोला था हल्ला पठान कोट आतंकी हमले की जाँच के लिए आज पाकिस्तान की जॉइन्ट इन्वेस्टिगेटिव टीम पहुंचेगे दिल्ली सूत्रों के मताबिक पाकिस्तानी जियाइटी को सिर्फ हमले के गवाहों और चश्मदीदों से ही पूस्ताच की इजाज़त राजस्तान के जैसल मेर में पोकरण में निजीवस और टैंकर में भीशन टककर पांच लोगों की मौत 40 से ज़्यादा जखनी टीम इंडिया के लिए करो या मरो की लड़ाई आज मुहाली में आउस्टेलिया से टककर जीते तो सिमिफाइनल में आरे तो खेल खात्म